नमस्कार, क्रांती ओवेसा में आपका स्वागत है। किसी जमाने में चकेरू और पखेरू के बीच युग्ध छिर गया। तई दिनों तक युग्ध चलता रहा। चमगादर, जो आधा पशू और आधा पखेरू था, इस युग्ध पर अपनी द्रिश्टी गड़ाए रहा। अंत में उसे ऐसा लगा कि चक ही युग्ध जाएंगे। तुरंद वल चकेरू की फौज में भरती हो गया। पर युद्ध का नतीजा एक आएक पलट गया। आखिरी हमले में चकेरू हार गए और पखेरू की जीत हो गई। ये देखकर चमगादर ने फिर दल बदला। वल जैसे ही पखेरू के दल में घुसने गया कि सारे पखेरू ने मिलकर उसे ख़देर दिया। वो फिर चकेरू के बीच लौट आया। पर उसकी इन हरकतों से चकेरू उस पर चिले बैठे थे। उन्होंने उसे ऐसा ख़देरा कि उसे अपनी जान के लाले पर गए। वो जाकर अंधेरे कोने में छिप गया। तब से आज तक चमदादर अपना मूँ दिखाने के काबल नहीं रहा। शायद इसलिए वो सिर्फ रात में ही घर से बाहर आता है।